दोस्तों नमस्कार टीवी और इंडिया के खास कारेक्टरम सवाल है मैं आपका बहुत बहुत स्वागत है। यानि ऐसे भुकंड जो आने वाले समय के लिए गार्डन, खेल मैदान, हस्पिटल, स्कूल या सामाजी को पयोग के लिए आरक्षित है। इसे उस पर ध्यान रखते हैं। सबसे पहला सवाल आपसे यही है कि राज्य सरकार ने जो 6 सेप्टेंबर को जी आर निकाला है। डेवलप्मेंट प्लान को लेकर खास थोड़ पर यह तरसल है क्या और इसका क्या आप निगेटिव इंपक्ट देख रहे हैं आने वाले समय के लिए एक शहर जब बसाया जाता है तो प्रक्रिया क्या होती है वो समझ के लेना जरूरी है। कोई भी शहर अगर नया बसाया जाता है तो उस शहर में जो आबादी आने वाली रहीगी। समझो आज अगर 2021 में अगर हम लोग शहर बसा रहे हैं तो 2021 याने 20 साल के लिए कितना पॉपुलेशन होगा। उस हिसाब से जो क्षेत्रफल के उपर ये शहर बसने जा रहा है उसमें कुछ परसेंटेज ये सारवजनिक यूटिलिटी के लिए रखे जाते हैं, पब्लीक यूटिलिटी के लिए जिसके अंदर प्लेग्राउंड होते हैं, रोड होता हैं, हॉस्पिटल्स होते हैं, अब नभी मुंबई की जब आम लोग बात करेंगे तो ये लोगों को जानना जरूरी है, कि नभी मुंबई Municipal Corporation ने 1994 में आई है, लेकिन शिड़को ने नभी मुंबई शेहर बसाया हुआ है, अब शिड़को ने जो नभी मुंबई शेहर बसाया, वो टोटल एरिया था 354 स् और 1985 में इस शेहर का डेवलोप्पेंट प्लान याने 354 स्क्वेर का प्लान बनाया हुआ था और वो बनाते समय 2005 में सिड़को के डेवलोप्पेंट प्लान के हिसाब से 20 राख के गरीब आबादी आनी चाहिए थी ये मेरी जानकरी है और 20 लाख के जानकारी के लिए, 20 लाख के आबादी के लिए जितना रिजर्वेशन चाहिए, उतना ही उन्होंने रखा हुआ था 1994 में एक्जिस्टेंस में नवीम में मुन्सिबल कॉर्परेशन आ गई 109 स्क्वेर किलोमेटर पे, याने 304 में से 109 स्क्वेर किलोमेटर पे नवीम मुन्सिबल कॉर्परेशन आ गई उन्होंने आते ही डेवलेप्मेंट प्लान करना चाहिए था, लेकिन किस कारणवश ये मुझे पता नहीं, लेकिन वो प्लान 2017 तक हो नहीं पाया 2017 में नवीम मुन्सिबल कॉर्परेशन ने सिड़को को इंफर्म कर दिया कि हम डेवलेप्मेंट प्लान बनाने जा रहे अपने 109 स्क्वेर किलोमेटर के लिए तो अभी जितने भी ओपन प्लाट्स है, जिसके उपर सिड़को ने भी आरक्षन रखा हुआ था, और जो ओपन प्लाट्स विदाउट आरक्षन थे, जिसके उपर प्रस्ताव डाले जाने वाले थे, तो उस बारे में कोई भी निर्ने लेते समय, सिड़को प्लानिंग नहीं, फीडवेक नहीं दे दिया, दो हज़र, उननीश डिसेम्बर में, डेवलप्मेंट प्लान प्रोसेश के इसाब से महासभा को दिया गया, नवी ओम वाह न अगर पालीका के महासभा को, अब उस महासभा में नवी मुंबई के लोकप्र दिनी निरी पार्षत करके वह नगर से वग रहते हैं, उनको दे दिया, उन्होंने ये देखने के बाद कुछ उसके अंदर 221 के करीब करेक्शन सजेस्ट किये, और वो पब्लिक सजेशन और अब्जेक्शन के लिए हुना था, यानि पेपर में उसको दे देते हैं, आड दे देते हैं, ये पब्लिश होना जरूरी था, तो पब्लिश का मान्यता के लिए, महासभा की मान्यता ले ली, 221 उसके अंदर करेक्शन से, वो करेक्शन हो गए, और जाके महापूर के पास, फेब्रूरी में, गटनेता, यानि महासभा में जो भरेक पार्टी के प्रमुक रहते हैं, उनकी बैठक महापूर ने ले ली, और वो 221 इंपोस हो गए, करेक्शन से, ये कर्फर्म कर दिया, और उसको आगे पब्लिश करने के लिए रखा, अब 2020 में, उस वक्त करोना की आठ हो चुकी थी, अनफॉर्चुनेटली, 2020 मार्च में, करोना का लॉक्डॉन चालू हो गया, अब करोना का दिया नहीं थी, यहने करोना के लिए हर एक डिपार्टमेंट के ओफिसर्स वगरे थे, वो लॉक्डाउन वगरे उनकी जो इंटर्नल सिस्टम चल रहा था, काम चल रहा था, उसके ओपर डिटी दे थी, टाउन प्लानिंग एक डिपार्टमेंट ऐसा था, जिसके पास कोई काम दिया नहीं था, करोना रिलेटेड, वो सिर्फ सिसी और ओसी कर रहे थे, लेकिन उन्होंने ये पॉब्लिक सजेशन अब्जेक्शन के लिए पॉब्लिश किया नहीं, ADTP, हमन ठाकूर थे, उन्होंने ये फाइल अपने पास ही रखे, उसके ओपर कोई काम नहीं किया, अ अब ये प्रोसेश जब रहा था, तब जाके सिर्कों ने सानपाड हमें छे प्लॉट बेच दिये, उसके ओपर अरक्षन वागरे प्रस्तावी थे, वही उन्होंने बेच दिये, उस दोरान ये प्लॉट बेचे गए, कि जब ये डिप्लान पब्लिस भानगर पालिकार परन के ना तो नहीं किया इसका फारिदासीट को ने सहाथ का आपको लगता है, कृए हर बार महाराष्ट्य सासन के मंत्रा ले से आदे साते कि आपने पर्लिस नहीं किया इस वजह से उनका से से किया हुआ फ DOC लिए कर करक्षै कि लिए तोату है, कि आपका आरक्षन हैुन ही साल के लिए था और पॉपुलेशन सिर्फ 109 किलोमेटर में एक्सपेक्टेड पॉपुलेशन 30 लाग का है अब यह 30 लाग कहा और 304 किलोमेटर का बीस लाग स्टेट का या सेंटर का नहीं लिए गया है सिर्कों का उन्होंने फॉर्मेट लिया हुआ है सिर्कों के इसाम से आरक्षिन डाला हुआ है अब इसके लिए मैं आपको छोटा सा उधारन बताता हुं नेरूल स्टेशन के पास ट्रांस्पोर्ट जोन है अगर आप वेबसाइट पे सिर्कों के जाएंगे नेरूल नोडल प्लान अगर निकालेंगे तो आपको पीडिये फाइल मिल जाएगी अब वो ट्रांस्पोर्टेशन में उन्होंने क्या किया हुआ है निकाल दिया उसके कुछ पार्ट का और वो बेज दिया मेरे कहले हाट दर्स दिन हो गए वो टेंडर हो गया और सवा तीन लाग रुपया पर स्कुएर मेंटर के इस साब से बेज भी दिया उन्होंने कि छे सप्टेंबर का आदेश का ये पहला वहां पे चटका वहां पे लगा हुआ है अब उसके ऊपर वो प्लॉट के ऊपर नेरो स्टेशन पे और रेलवे कम्यूटर्स के पार्किंग की सुविदा चाहिए वहां पे जो मार्केट से जो फिश मार्केट वगरे सब जरी है उनका क्या करेंगे वो पता नहीं है बस खुली जगा दिखी बेचने का कारेक्रम इस आदेश के वज़े से चालो हो गया और ये अगर continue रहा और शासन ने नहीं रुकाया तो आने वाले वक्स में हमारे पास playground, hospital किसी चीज़ के लिए plot रहेंगे नहीं एक आपने बहुत बढ़े जिक्र किया आपने ये जो डीपी प्लान महानगर पालिका ने प्रस्तावीत किया था जो टीपियों ने पब्लिस नहीं किया इसका किस तरह से दुरूपयोग सीड़को ने किया और ऐसे कितने plot हैं जो इस डीपी प्लान के पास नहीं होने के कारण स सिड़को बेच डाले कि देखिए सिड़को एक नगर विकास डिपार्टमेंट के अंडर काम करने वाली एक कंपनी है और कॉर्पोरेशन मुंसिबल कॉर्पोरेशन है तो इनके जो बॉसे से मंत्रालाई से उप्रेट करते हैं सिड़को जब बेचती है प्लाट अब नवी म जिना नहीं था? यह लोग क्या कहे रहे है, म महाराश्यच छाषन क्या कह रहा है मुंसिबल को अगर ये प्लॉट बेचने नहीं दिये और ये प्लॉट बेचे नहीं गए तिस सिर्को एकोनोमिकली कोलाप्स हो जाएगी अब मैं बात बताद है बड़ा नुक्सान होगा सबसे पहली बात सिर्को गवर्मेंट बॉड़ी ये प्रॉफित मेकिंग कमपनी नहीं है दूसरी बात सिर्को ने घर सस्ते दापे बनाने चाहिए थे ताकि वो मुंबई का extended city करके हो लेकिन शिर्गो क्या कर रही है छे रुपया मीटर लिए हुए plot आज 37,00,00 रुपय मीटर में बेच रही है तो यह धंदा हो रहा है और लोगों को जो आम लोगों को जो अच्छा सस्ता घर मिलना चाहिए था वो भी नहीं मिल रहा है अच्छा पर 2020 में लागो हो गया नभी मुंबई के जो प्लॉट बेचे गए उसके ओपर बिल्डिंग बनी वो पुरा नहीं हो गई उसका री डेवलप्मेंट हो रहा है और सिर्गों को कुछ करना नहीं है सिर्फ री डेवलप्मेंट का NOC देने के लिए प्रीमियम का जो पैसा लेन पर 2020 को कम्यूनिकेशन की थी कि भबा हमारा ये नुकसान होगा ये कभी बताया नहीं था जितने भूखंड के ऊपर सिड़कों ने खुद आरक्षन लगाया हुआ है वो तो कॉर्परेशन को 25% प्राइस के ऊपर 25% के ऊपर देना चाहिए था उसके बारे में भी चिकर नही कि तो मैं आपको और एक दो उदारन बताता हूं दो तिन जिन पहले आपकी न्यूज आईदी महाराष्ट्र भवन कभ होगा तारिक कभ बताएंगे ये बरबर अब मुझे बात बताईए महाराष्ट्र भवन का अरक्षन रहेगा क्या क्या क्योंकि महाराष्ट्र भवन का वहा ही नहीं है। वह बिल्डर को दिया जाएगा। और वह पास्टो मेंटर से बहुत जादा उपर है। बरबर। दुसरा बात। पॉंग्रेस की पार्षद है। उन्होंने सेक्टर 15 में प्लेकराउन का प्लॉट रखा हूए। स्टीर 15 के बेल पुरूंट बेला पुर्ट के पगल में। आज भी बच्चे वहां पे केलते हैं। आज वो भी आरक्षिन रहेगा या नहीं रहेगा उसके बाद सिट्टर पंद्रा में कॉर्णर में वहां पे महें चोट है रेस्टोरंट है उसके सामने एक CNG पंप है उसके भगल में बहुत बड़ा जगा जो है वो पार्किंग के लिए रिजर्वेशन करके रखिये अब मेर अब करोना के वज़े से वहां अस्तित्व में नहीं है तो ऐसी कोन सी जल्दबाजी जल्दबाजी है क्या प्लोर भेचना पड़ है तीन मेने में नहीं बेचा तो सिर्व को लाग्स हो जाएगी तीन मेना रुकिए महासभा आने दीजिए महासभा का अधिकार है महासभा डिसेड कर लेगी तब तो रुकिए ओभी करना निये सिर्व को तड़ा तर टेंडर निकालते जा अगर सवातिन लाख में पेचा गया तो घर क्या भाव में मिलेंगे आप आजबी का कॉन सा बाला है तो यह आदेश लाने के पहले कम से कम इसके ओपर तो पूब्लिक सजेशन अब्जेक्शन तो लेना चाहिए था वो भी किया नहीं है पस सिर्ख मेरे पास government है मेरे पास authority है आपको लगता है कोन इसके लिए प्रमुक्त वर्वेजमेदार है? क्या ADTP जिम्यदार हैं जिनोंने टाइमली पप्लिष्स नहीं किया इस डिपी फ्लान को महाविकास अगाड़ी के मंतरी जमेदार है, सरकार जमेदार है वो लोग खुद क्या कहते हैं नवी मुंबई महानगर महापालिका वो सिड़को या दो सवत्तान चा नियंतरना आईवजी चवर्या तरह भी घटना दुरुस्ती लक्षाद गेता केवर महापालिके चे नियंतरन असने आवश्यक आए ये घटना दुरुस्ती खुद ये वां लिटरवेशन आपने डाले हुए ओं हम कैंसल करते है नहीं। आज के तारीक में अगर ओपन प्लेस नहीं पची लोगों को, आने वाले आपके घर में बच्चे हों के हार एक फैमिली ते गर में नवी मुंबई प्लाट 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 ने बनाए है ऐसे में कुल 109 km में कितने ऐसे प्लाट थे जो आरक्षित थे जो सीटकों के थे और इस नए जी आर के बाद उसमें से इट्रिलिटी बाट जो है बेच दिये जाएंगे और अब क्या जो बचे हुए प्लाट रहेंगे वो 30 लाग के संभावित आबादी के लिए जो जरूरते हैं जो पार्किंग की खेल मैदान की होस्पिटल स्कूल की और दूसरे सामाजी के इंदर के लिए क्या वो जगा परयाप्त होगी यह भी इन्होंने ही डिकलेर किया है तीनसो टोटल प्लाट पे महानगर पालिका ने 211 आरक्षन डाले थे और वो 2021 आरक्षन प्रस्ताव को counselors के न रहेंगे वाज़े से संदर्भांकित करने करने आए थे सजेशन यहांगे पब्लिश नहीं हो गया, आगे ये क्या केते है, 211 में से 42 भूखंड रहे है, सिर्फ 42, जो 500 मिटर के नीचे है, बाकि सारे 500 मिटर के उपर है, पाच भूखंड के उपर वो खुद आरक्षन चेंज कर रहे है, और सिड़को का इतियासा कर देखेंगे, सिड़को आरक्षन ये काम चल रहे है, तो आपको लगता है कि इसी तरह से महाराष्ट भवन के साथ भी हो सकता है, क्योंकि 22 साल हो गए, जिस भूखंड को एक प्रसाश्च की भवन के लिए अरक्षित किया गया है, आज भी सिट को उसको देने के लिए त्यार नहीं है, महाराष्ट सरकार का बहुन है, और महाराष्ट की वो एक डामनस बोडी है, इसके बावजूद भी उससे पैसा मांग रहे है, और भुकंड नहीं दिर आपको लगता है, कहने कि इसी तरह से चेंज आप यूज होगा, और इस भुकंड को बेस दिया जाएगा, कार्परेट कंपनियों को या बिल बिडमना क्या होती है, यानि आपके घर पे खाना काने के लिए आपके घरवाले बोलेंगे पर राइस प्लेट का इतना पैसा रग तो खाना मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा, इससे बड़ा कोई जोग हो ही नहीं सकता, शिर्को ने छे रुपया मिटर में जमिन ले ली, महाराष्टर सरकार की प्रॉपर्टी है जागीर है, क्या खुद के पैसे जो नहीं बना के दे सकते हैं, बना के देना चाहिए, मन्दा ताही नहीं ये काम किया हुआ था, पस फाइनल स्टेज पर आया था, गावर्मेंट चेंज हो गया था, आज के तरीक में ये आदेश ख और ये सारा पेपर निकालते समय है, आदेश निकालते समय है, इनोंने कहीं भी, कोई भी डिटेल्स क्या करना है, क्या नहीं करने, इसके बारे में कोई सुचना है नहीं ये दिः और मैं वा पिस कहता हूँ, नेरूर स्टर सेशन का ट्रांसपोर्ड डिपाटमेंट का ट्र लोकशाई में प्रतिनिदित्व महानगरपालिका में दिया हुआ है लोकप्रतिनिदित्व दिये हुए चुलके अवी उंबई महासभा आने तक अगर इसको निलंबित रखा जाए तो कोई तीन अगले तीन में चार मेने में कोई कोलाप्स होने वाली नहीं आई तो कोई कंड चल सकता है सो सो क्रोड रुपे अगर मुलुण में दे रहे हैं तो ना देके इधर ही रखे तो भी चल सकती है तो महासभास्तित्व में आने दीजे उसके बात करने दीजे वैसे भी हमारे नेता विरांसाभा में ले लेंगे ये विशेश को ने लेकिन सवाल तो यही है ना कर सीट को और भी सारे प्लाट्स बेचेगी अब जैसे आपको जिक्र कर रहे हैं कि 211 प्लाट पर आरक्षन था अगर उसमें 500 मिटर से जादा का प्लाट जिसको आरक्षन रद्द किया गया अगर उसको लेल हैं तो बचेंगे सिर्प 89 जिसमें से 5 और निकल गए तो सिर्प 84 भुखंड और 30 लाख की आबादी के लिए अगले 20 सालों की जरुवत कैसे पूरा करेंगे यह बहुत इक गंभीर सवाल है अब किस तरह के भूमिका नईंबैकरों को अपनानी चाहिए ताकि जो उनके भविस्त के लिए जरुविक भुखंड है वो बरकरार रहे हैं और सामाजी को प्योग के लिए उनका रक्षण बरकरार है मैं राजनीतिक पार्टी के एक कारे करता हूं मैं इसको इस परिप्रक्ष में देखता हूं अगर गवर्मेंट गलत कर रही है तो लोगों को समझ के लेना चाहिए कि गवर्मेंट गलत कर रही है करके और उसके वज़े से मुझे हर एक फैमिली को हर एक फैमिली के बच्चे को जो पिछले डेड़ साल से घड़ में बैटा हुआ है ओनलाइन क्लासेज ना खेलने के लिए मैदाने ना कुछ है आहिंदा मिलेगा नहीं इसके लिए जिम्मेदार कोन है और उसके लिए मुझे उतरना पड़ेगा दूसरी बात चुनाओ आरें अभी मुंबई में चुनाओ के वक्त इन्ही लोकप्रतिनी दुझे एन्ही थे सरकार के लोकप्रतिनी दिजो चुनाओ के लिए वोट मागने आएंगे उनको ये सवाल कुछना पड़ेगा आपके government ने ये हमारा permanent damage करने का जो policy adopt किया है वो पहला withdraw करो उसके बाद vote मागने के लिए आजाओ और उसका निरने जनदाने खुर लेना चाहिए भावना विबस कोई भी निरने नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये जो भी बाते है वो हमारे लिए नहीं है हमारे आने वाले अगली PD के लिए है अगर हमने अपना fight करके मैधान, grounds, open grounds, playgrounds, plots नहीं पचाए तो ये permanent damage city का हो जाएगा और रहेगी तो सिर्फ इमारत है और कुछ नहीं होगा democracy ने जो अधिकार नागरिकों को दिया हुआ है वो लेना चाहिए वैसे भी मेरे सुनने में आया हुआ है कि कोई आदमी, कोई दो-तिन हमारे दोस्त एंजियो है वो शायद हाई court में PIL फाइल करने के प्रोसेस में है आखरी सवाल, एक दो सवाल है लगातार पालक मंत्री एकना सिंदे नहीं में में आ रहे हैं नगरविकास मंत्र खाता है उनके पास है और उनकी जिम्मेदारी है एक पालक मंत्री के नाते की इस सिटी का पालक तो सही तरीके से समाल है और यहां के नागरिकों की भविस की भावी सुभिधाओं को भावी जरूरतों को देखते हुए उसका सही तरीके से नियूजन करें दूसरी तरफ डिप्टी सियम लगाता है सीट को और मारडी और नवी मारणागर पालिका में आ रहे हैं और ये दोनों बड़े नेताओं का और जो दूसरे मंतरी है उनका बार-बार यही काना है कि अगर यही खेल है जमीन बेचने का तो क्या आपको नहीं लगता कि ये जो ध्यान देने वाली बात है कहीं और है जबकि जरूरत है तो नगलेक की जा रही है कुझे कहना नहीं चाहिए ये आधिस कुरू करता है कि नवी मुंबई में कितने खाली प्लॉट पड़े हुए जिसको बेचना है क्या बेचना है ये डिसीजन लेने के लिए नवी मुंबई में सारे बाहर के लोग जो आ रहे है क्योंकि नवी मुंबई का कोई भी स्थानिक नेता अपने जनता के प्रती इस तरीके का काम इस तरीके का खेला कभी करेगा नहीं चाहे कोई भी प्रकपार्टी का हो लेकिन उन नहीं कर सकता क्योंकि नवी मुंबई में उनको भी रहना है तो इसके लिए लोगों ने ध्यान देना चाहिए और लोगों ने थोड़ा आग्रव की भूमिका करनी चाहिए गर पे बेढ़ के कुछ नहीं होगा आपको उतरना पड़ेगा लोग का शाहिए ने आपको आधिकार दिया हुए एक आखरी सवाल इस वक्त नवी महानकर पालिका में नगर सेवक नहीं है और ये प्रसास की विवस्ता चल लही है सिटकों में संचालक नहीं है तो ये पूरा कामकार जो है राजसरकार और बालक मंत्रियों जो सम्मंदित मंत्राले है उनके अधीन चल ला है एक तरफ ये कहा जा रहा था कि लोग प्रतनिदित्व ज़्यादा होना चाहिए ताकि जनता के सुनवाई हो लेकिन यहां इस तरह की चीज़ा दिख रही है कि सारा का सारा काम ब्यूरोक्रेसिव के चल ला है तो आपको इसे कितना बड़ा निगेटिव इंपक्ट आपको दिख रहा है कि अगर ऐसा ही रहा ये देश के नंबर दो के रहने लायक सोहर नौइन भाई को बढ़ाल कर देगी और बुरा हालत इसकी कर देगी देखिए कोई भी चीज हम लोग अच्छी तरीके से तब करते है जब हमारे उस चीज के प्रतिप पैशन हो लगाओ जैसे ये सरकार का पैशन क्या है कलेक्शन तो वो कहीं भी चाहे कलेक्शन अची तरीके से कर लेती है और नभी मुंबई के हमारे जो नेता है उनका पैशन क्या है कि नभी मुंबई अच्छा से अच्छा हो साफ सुत्रा हो उसको एवाड और नभी मुंबई के आखरी इंसान को वो सुविदा मिले के इंदरे सचीव ने खुद काई कि नभी मुंबई में वो पोटेंशियल है, इंदोर को पीछे रखने मारा कोई अगर शेर है, तो वो नभी मुंबई है, हम उस तरफ काम करें, अरे लेकिन आप जो है वो बेचना चुरू कर दिया है, अब क्या रेलवे के उपर की जगा भी बेचेंगे अभी यह हालत में पोचेंगे, इसके लिए जनता को हमारा साथ देना पड़ेगा, जनता को उतरना पड़ेगा, और जनता को समझना पड़ेगा, जो जो आदमी आगले तीन मैने में वोट मांगने को आने वाला है, उसके आका ने नभी मुंबई में क्या कान कर के रखा हुआ है, ये उनको समझ के लेना पड़ेगा, और ये सारा पसाद का जर्ड जो है, वो ADTP हमन टा कुरे, जिन्नों ने फाइल पिछली एक साल चे दबा के रखी, पब्लिश होने नहीं देगी, गारे साब बहुत बहुत थैंक्यू, जैसा आपने जिकर किया, कि कही कहीं जो डिपी प्लान पब्लिस नहीं हुआ है, उसके लिए जिम्मेदार ADTP है, और सिटको है, जो पैसे की लालच में यूटिलिटी भुकंडों को बेचने में जूटी हुए, और नईम भई को एक ऐसी दिसा में ले जाने की कोशिस में लगी है, जहां सिर्फ कांक्रीट क जंगल तो खड़े होंगे, लेकिन सुविधाय नहीं होंगी और लोग परिशान होंगे, आज के सवाल है करकर में बस इतना ही, अगली बारा आप फिर किसी नए सवाल के साथ दुबारा आप से रूबर होंगे, तब तक दीजिए हमें इजाज़त, लेकिन आप देखते रह ये खबरों का नयाद डा, टीवीवर इंडिया, नमस्कार, लेटेश अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए, टीवीवर इंडिया लाइब को सब्सक्राइब कीजिए, और नोटिफिकेशन पाने के लिए, बेल आइकॉन को दबाना मत दिए,